मौत का बदला मौत से लेगा रशिया। क्या यूक्रेन के अलावा एक और नया वॉरफ्रंट खुलने जा रहा है रशिया का किसी और देश के बीच में? लेकिन सवाल यह भी है कि अमेरिका ने रशिया को क्या जवाब दिया था। दरअसल हुआ यूँ कि कल क्रॉकस सिटी हॉल में अचानक पाँच हमलावरों ने, पाँच बंदूकधारियों ने ताबड़तोड़ गोलियाँ बरसानी शुरू कर दी, जिसमें 80 लोगों की मौत की खबर है। लगभग 80 लोग मारे जा चुके हैं, जबकि 120 से ज्यादा लोग घायल हुए हैं। और ऐसे में ये पिछले कई दशक में ये सबसे बड़ा हमला माना जा रहा है। हॉल में लगभग 6200 से ज्यादा लोग मौजूद थे और बंदूकधारियों ने इतनी ताबड़तोड़ गोलियाँ बरसाई, तड़तड़ाहट से गूंज उठा था पूरा हॉल और एक साथ 80 लोग मारे गए हैं, जबकि 120 लोग जो एडमिट हैं उसमें से बताया जा रहा है कि 60 लोग अभी भी ऐसे हैं जो कि गंभीर रूप से घायल हैं। और ये हमला जिस वक्त हुआ है, ऐसे में समझिए कि पहली तरफ तो पुतिन एक बार फिर से प्रेसिडेंट के तौर पर लैंडस्लाइड विक्ट्री के साथ, थम्पिंग मेजोरिटी के साथ एक बार फिर से प्रेसिडेंट बने हैं। वहीं दूसरा फैक्टर यह भी है कि अभी हाल ही में जेल में जो विपक्ष के नेता थे एलेक्सी नवलनी, उनकी डेथ हुई थी और उसके बाद से ही आरोप लग रहे थे कि यह हत्या पुतिन ने ही करवाई है। इस बात की संभावना जताई जा रही थी कि जो एलेक्सी नवलनी के सपोर्टर्स हैं उन्होंने गुस्से में आके एक तरीके से ये रिटेलिएशन की कोशिश की है, एक मैसेज देने की कोशिश की है पुतिन को। हालाँकि अंदेशा इस बात का भी जताया जा रहा था कि संभावना इस बात की भी है, नेटो कंट्रीज जिस तरीके से यूक्रेन को रसद सामग्री भेजती हैं, लॉजिस्टिक्स भेजती हैं, उसका इस्तेमाल इस हमले के लिए किया गया हो यूक्रेन की ओर से। लेकिन एक बात समझने की जरूरी है कि क्या संभावना है कि बिना किसी जो लोकल सपोर्ट है उसके यूक्रेन के सपोर्टर्स जो है वो यहाँ पे आके इतना बड़ा attack करके कर दें, क्योंकि Moscow राजधानी है और आपको याद होगा इससे पहले सिर्फ एक छोटी सी घटना, छुटपुट सी घटना सामने आई थी नाइन्थ मई को, मे डे को, जबकि मे डे के दिन Moscow में बिल्डिंग के ऊपर एक ड्रोन उड़ाया जा रहा था, जहाँ पर मेन फंक्शन था वहाँ पर एक ड्रोन ब्लास्ट हुआ था, ड्रोन से थोड़ा सा ब्लास्ट किया गया था, लेकिन वो माइनर सी घटना थी। ये पिछले दस दश, पिछले कई दशकों में बड़ी घटना है और ऐसे में इस वक्त पुतिन गुस्से में दिखाई दे रहे हैं, ऐसा कहा जा रहा है, और मौत का बदला मौत से लेने की बात की है। सिक्योरिटी काउंसिल के जो डेप्यूटी चेयरमैन हैं रशिया के, दिमित्री मेदवेदेव, इसलिए उन्होंने ये स्टेटमेंट दी मौत का बदला मौत से, क्योंकि क्रिमिनल, क्रेमलिन की अगर बात करें तो ये मानिए कि डिफेंस का जो पूरा पावर हब है रशिया का वो क्रेमलिन में ही है, जो कि Moscow पे जहाँ पर ये attack हुआ है वहाँ से महज कुछ किलोमीटर्स के डिस्टेंस पर है, यानी कि पूरे प्लान तरीके से इस attack को अंजाम दिया गया है। लेकिन सवाल ये भी है कि अब रशिया के पास क्या विकल्प है, रशिया किस तरीके से रिटेलिएट करेगा। अगर रशिया इस जानकारी को इकट्ठा कर लेता है कि ये attack किसने किया है, हालाँकि जानकारी अभी तक ये सामने आई है कि आईएसआईएस ने इस हमले का पूरी जिम्मेदारी ली है, रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है, तो आईएसआईएस तो जाहिर तौर पर निशाने पर रहेगा, साथ साथ वो कंट्रीज जहाँ पर आईएसआईएस के कैंप हैं, अड्डे हैं, वहाँ पर भी निशाना तो साधेगा ही। लेकिन सबसे पहले मैसेजिंग के तौर पर उन तमाम कंट्रीज को जिनका इन हमले के पीछे हाथ हो सकता है, मैसेजिंग के तौर पर यूक्रेन को टारगेट कर सकता है, क्योंकि इस वक्त सॉफ्ट टारगेट यूक्रेन ही है और यूक्रेन को टारगेट करने से एक बड़ा मैसेज दुनिया को जाएगा कि रशिया किसी को बख्शने वाला नहीं है। हालांकि कल की अगर बात करें तो जिस तरीके से यह अटैक किया गया था, जाहिर तौर पर प्लानिंग की गई होगी और लॉजिस्टिक्स का जिस तरीके से इस्तेमाल किया गया है और अंदर तक वहां तक लॉजिस्टिक्स पहुंच गए हैं, जाहिर है कि लोकल सपोर्ट भी रहा होगा। ऐसे में पांचों आरोपियों हालांकि फरार हो गए हैं। एक तस्वीर हाल ही में सामने आई है जो कि रशियन आर्मी के द्वारा जारी की गई है। दो दो लोग एक वाइट गाड़ी में फरार हो रहे थे, एक सफेद गाड़ी में फरार हो रहे थे। हालांकि एक संदिग्ध पकड़ा गया है जो कि उनका करीबी बताया जा रहा है। लेकिन सवाल यह है कि क्या महज पांच लोगों ने अस्सी लोगों पर ताबड़तोड़ गोलियां बरसाई और वहां से फरार भी हो गए? क्या और भी लोग इसमें शामिल हैं और क्या यूक्रेन का भी हाथ हो सकता है? यूक्रेन ने बैकडोर से आईएसआईएस के साथ हाथ मिलाकर इस तरीके से अंजाम दिया। इन तमाम सवालों के बीच में अमेरिका की सीआईए पर भी इस बात के आरोप लगते रहे हैं कि सीआईए ने संभावना है कि इस, इस हमले को अंजाम दिया हो और ये कयास इस बात को लेकर लगाए जा रहे हैं कि ठीक पंद्रह दिन पहले अमेरिका ने रशिया को धमकी दी थी। धमकी इस बात की दी थी कि अगले अड़तालीस घंटे के अंदर अंदर हम कुछ ऐसा करेंगे, हम बड़ा हमला कर सकते हैं या फिर हम कुछ ऐसा करेंगे जिसके अंजाम आपको भुगतने हो सकते हैं। लेकिन ऐसा हुआ नहीं, ये पंद्रह दिन बाद अटैक हुआ तो अमेरिका पर भी इल्जाम लगे। हालांकि अमेरिका ने सामने आकर न सिर्फ अपना स्टैंड लिया बल्कि यूक्रेन के बिहाफ पर भी स्टैंड लिया और सिरे से ये तमाम जो आरोप लग रहे थे उन्हें नकार दिया। अब पुतिन के सामने क्या सवाल है? दरअसल जैसे ही पुतिन अब दोबारा प्रेसिडेंट बन के आए हैं, ये सीधा सीधा उनके फेस ऑफ वाली बात हो गई है, सामने फेस वैल्यू पे बात आ गई है और ऐसे में पुतिन कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द इस हमले का जवाब दिया जाए, एक बड़ा मैसेज पूरे दुनिया भर को दिया जाए, क्योंकि नए वर्ल्ड ऑर्डर में जिस तरीके से सुपर पावर बनने की लड़ाई चल रही है, इसमें पुतिन सबसे आगे रहना चाहते हैं।